हेलो प्रेंस आशारक तो अब सब बच्चे होंगे आज इंड्रेंट्रेंड क्रोसिंग तीरी इस गेम प्ले में बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि आज हम गूर्स ट्रेंड का जो गार्डवैन है उसको रानिंग कॉंडिशन में डिकपेल करेंगे और उसके बाद और भी ए है यहाँ पर रुक चुका है लाल सिगनाल है इसलिए ट्रेंड को रुकना पड़ा और हम अभी पैदल जा रहे है एक दम अंत में मतलब जहाँ पर गार्डवैन होता है ठीक है तो अभी ट्रेक से जा रहा हो भाई मतलब यह ठीक नहीं है अगर बैक साइट से कोई ट्रेन आ हो जाएगा तो यह हम नहीं चाते है तो इसलिए क्या क्या हम ट्रेक से थोड़ा साइड में आ गए ठीक है तो अभी अभी कुछ दूर जाना है साइज चले आए हाँ गार्डवैन में ना जाननी का एक मज़ा अलग होता है तो एक बाद देख लेता है कोई ट्रेन आ रहा है केमेर एंगल के थोड़ा घुमना पड़ेगा यहा से अडे भाई ट्रेन है इस ट्रेक पे जल्दी से हाट जाता हूँ पर लगता है ट्रेन जो है ना लाल सिगनल पे खड़ा है अभी तो कोई चिंता की बात नहीं है जल्दी से गार्डवैन में ना हम चर गए तो आभी हम नहीं करेंगे डिकपल हम कप करेंगे जब ट्रेन छोड़ेगा और कुछ दोर जाएगा तब तो जो स्पीड है कुछ इंक्रीज हो गाई उस टाइम हम डिकपल कर देंगे और वो जो रानिंग कंडिशन में हमारा गार्डवैन होगा हम देखेंगे कितना दूर जा सकता है हम ठीक है और उस टाइम न एक ट्विस्ट होगा ठीक है वो हम बाद में बताएंगे क्या होगा हो तो अभी जो फिलाल हमें वेट करना होगा का हमारा जो गूर्स ट्रेन है उसको सिगनल मिलता है तो फाइनली हमारा जो ट्रेन है छोड़ दिया है और देखिए पीछे से न और एक ट्रेन आ रहा है ठीक है वैफ पर लोकोमोटीग होगा साइद तो यहाँ पर ही ट्विस्ट होगा जो सेगन ट्विस्ट होगा ठीक है तो अभी क्या करना होगा हमें कुछ देर वेट करने के बाद मतलब ट्रेन कुछ देर जाने के बाद हमें गार्डवेन को पुरा ट्र अगर सामने से जाए ना तो वह से कुछ ठीक दिखाई निता है मतलब जो भी होता है तो देखिए पीछे से जो ट्रेन है ना आभी दुड़ी पे है और हमारा ट्रेन जास स्पीट इंक्रिस कर रहा है और देखिए जो दूसरा टैक्स है वहापर भी एक ट्रेन खड़ा है तो यह ट्रेन भी साए रुका हुआ था मतलब यह जो ट्रेन था हम जब ट्रैक पे थे ना जब दिखाई दिया था दूड़ से तो यह ट्रेन था यह देखिए अब यह हम क्या करेंगे डिकवेल करेंगे और कुस दिर का इंतजार है लेवल क्रोसिंग आई चुका है सामने बास आप हमें डिकवेल कर देना है हो गया है डिकवेल अरे भाई राइट सेर के ट्रेन तो डिरेल्ट हो चुका है देखिए ऐसे ब्लू कोच के साथ मतलब दूनों ट्रेन में क्या क्लैश हो गया भाई नहीं मालून पर अभी विलाल तो हमारा जो देखिए डिकवेल हो गया और आमारा जो गार्डवन है जिसमें हम है अभी देखिए अभी जस्ट रानिंग कंडिशन पर है ठीक है तो कितना दूर हम जा सकता है बीना लोकमोटीव के ठीक है तो देखते है चलिए तो मतलब हम तो बहुत दूर चला है देखिए वू ट्रेन जो है ना दूर में जो उत्क्रिस्ट कोस के साथ जो ट्रेन खाड़ा था हुआ पर मतलब अल्लेरी डिरेल हो चुका था ट्रेन और एक ट्रेन आ रहा है देखिए भाई मतलब तो क्या होगा बहुत ही बढ़ा कांड होगा अभी तो आभी बहुत टाइम हो चुका है तो आमारा गार्डवन है व कोमोटीव होगा मतलब फुरा ट्रेन ही जब इस गार्डवन को हीट करेगा ना मतलब आप सोच सकते हो क्या होने बाला है या पर गार्डवन डिरेल हो सकता है या ट्रेन या कपेल देखते है चलता है अड़े भाई अड़े वाई ट्रेन ने तो हमें मतलब हीट कर दिया है भाई देखिए हम तो मतलब बज गए पर हमड़ा ट्रेन अड़ी डिरेल हो चुका है मतलब एक गाडवैन को कुछ नहीं हुआ मैंने सोचा था कि अगर वो ट्रेन हमें हिट करे गाडवैन को तो मतलब यहाँ पर डिरेल हो लेका समाव ना हाई चांस था ठीक है गाडवैन का और एक हो सकता था कि कापेल हो जाए यहाँ पर तो मतलब जो ट्रेन हमें गाडवैन को हिट किया ना वही तो खुद डिरेल हो च आज का मेरे गेमप्ले बस इतना ही प्लीज कोमेंस करके बताइए आज का मेरा ये गेमप्ले आपको कैसे लगे बहुत जल मिलते है और एक इंट्रेस्टिंग गेमप्ले के वीडियो के साथ थैंक यू और हमारा गार्डवेन रुखेगा कब